मौका है क्रिसमस का ऐसे में राजधानी राची और पूरे जारकंड में क्रिसमस की धूम देखी जा रही है राची में भी क्रिसमस बाजार गुलजार नजर आ रहा है रंग बिरंगे सितारों से गलियां चमक रही है सितारों की बात करें तो क्रिस्मस में सजाने वाले जो सितारे होते हैं स्टार्स होते हैं और फुलजड़िया होती है वो सीधे तोर पर लोगों का मन मोह रही है और कहीं न कहीं क्रिस्मस का बजार गुलजार नजर आ रहा है अब कुछी दिनों में क्रिस्मस की धूम राजधानी ही नहीं बलके पूरे जारकन में देखी जाएगी और इसे लेकर लोगों ने तैयारिया शुरू कर दी है और जब भी आता है प्रभू इशू का नाम तो लोगों के चहरे ऐसे ही खिल उठते हैं और स्रद्धा और आस्था के भाव भी दिखने लगते हैं राची में इन दिनों क्रिस्मस का बाजार गुलजार है लोग अपने अपने घरों में जिस थरह से भी सेलेबरेट करें लेकिन चांद सितारे हैपी क्रिस्मस और पटाकों जैसी विभिन साज सजावट की जो चीजे होती है वो फिलहाल खरीदारी करने आ रहे हैं सकते हैं राची के विभिन बजारों में विभिन जो दुकान है सड़क किनारे जितने भी दुकान दार हैं वो भरे परे हैं लोग जो ग्राहकों की भीड़ भी देखी जा रही है और कहीं न कहीं चमकते चांद सितारों से बाजार जो है वो गुल्जार रजार आ रहा है अगर हम बात करें क्रिसमस की सेंटा क्लोज की ड्रेस हो या फिर उसकी टोपी हर तरह से लोगों को खूब भा रहा है और लोग इसकी खरिदारी जम कर कर रहे हैं कुछ लोग है जो दुकान में यहाँ पर खरदारी करने आए हैं इन लोगों से बात करते हैं क्रिस्मस का मौका है क्या कुछ कैसे सजाते हैं घर को क्या कुछ करते हैं खास मौका होता है क्रिस्मस जब बच्चों को भी काफी खुशी होती है तो बच्चे कैसे सिलेबरेट करते हैं जिंगल बेल जिंगलबेल के गानों के साथ लोग पूरे उत्सा के साथ बाजार में खरीदारी कर रहे हैं कहीं करिसमस का जो धूम है वो देखते ही बनेगा लोगों का उत्सा भी भरपूर है आप इन तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं राजधानी राची की सड़कों पर बड़ी संख्या में लोग क्रिस्मस की तैयारी में जूटे हैं दुकंदार भी यहां पर व्यस्त नजर आ रहे भाया क्रिस्मस की धूम है काफी बजार है थोड़ा सा पता दीजे कितना मतलब केसा है बहुत बड़े हैं ऐसे में लोग बजार में क्रिस्मस की तमाम जो समगरी होती है साथ सजावट की वो फिलहाल खरीदारी में है और देख सकते हैं तस्वीर दिदी थोड़ा सा पता दीजे क्रिस्मस के लिए क्या कुछ तैयारी सल रहा है क्रिश्मस के लिए अच्छे से हम लोग खरीदारी करें दो साल हम लोग करोना को जेलते वे इस वार ज्यादा एक्साइट मेंट है लोग अच्छे से खरीदेए मैं भी खुद भी घर सजाने हैं और मैं स्कूल की टीचर हूं तो मैं स्कूल की आक्टिविटी एक्टिविटी कर दे कुछ बना रहे हैं चड़नी वगेरा बनाए स्लेज बनाए स्नोमैन बनाए हैं और वो लोग केक्स वगेरा भी अपने घर से बना के ला रहे हैं वह बहुत एक्साइटेड है कि मिल करके बच्चे सब इंज्वाए करें क्रिस्मस ही एक ऐसा मौका होता है जब सेलेबरेशन का मौका होता है बच्चे हो बड़े हो युवा हो हर कोई मस्ती के मूड में होता है अभी राजधानी में कुछ इस तरह के आप देख सकते हैं सेंटर क्लोज की जो स्टेचू है वो है खिलोने हैं बच्चों को खूब भा रहे हैं और यह देख सकते सेंटर क्लोज कुछ न कुछ कह रहे हैं कुछ संदेश दे रहे हैं क्या आप बात है शानदार सेंटर क्लोज के इस तरह के खिलोने भी बजार में उपलब्ध है टोपिया मौझूद है, ड्रेस मौझूद है खास करके सेलेबरेट करने के लिए जो साथ सजावट की चीजे हैं वो बजार में मौझूद है और लोग जम कर इसकी खरिदारी कर रहे हैं अब देखना होगा क्रिस्मस की दूम कैसे, इस तरह से इनकी सजावट पर चारचान लगाता है और ये उत्साह कितना सरचड कर बोलता है, ये देखने वाली बात होगी अपने सयोगी अरविंद के साथ मौझूद बिन समचार पलस राची